पहलू ये हो सकता है अगर जेहन में हो, लेकिन इसका लार्जर इशू है।
जी।
लार्जर इशू ये है कि प्रमोशन में रिजर्वेशन दिया जा रहा था, सुप्रीम कोर्ट ने इसे क्वेश कर दिया, कहा कि यह संवैधानिक है नहीं, और उसके बाद से ही इस पर बहस शुरू हो गई कि प्रमोशन में रिजर्वेशन दिया जाए या नहीं दिया जाए।
जी। हम्म। जी जी।
ये बात सही है कि आप देखें सरकार में ऊंचे पद पर देखें तो बहुत से कम है जो दलित है।
हम्म। जी जी।
हालांकि ऊंचे पद पर ऊपर में आप देखें ज्वाइंट सेक्रेटरी और उसके ऊपर के लेवल पर आने की जो प्रक्रिया है वो भी इतनी सरल नहीं है।
जी। जी।
उस प्रक्रिया में नीचे के लेवल से रिकमेंडेशन से लेकर और फिर आगे आते हैं। तो वो चाहती हैं या और भी लोग चाहते हैं कि कुछ लोग जो दलित तबके के हैं वो भी आए प्रशासन में, ऊपर पद पर भी उनकी भागीदारी हो। और इसलिए जब सुप्रीम कोर्ट ने इसे क्वेश किया तो यह एक राजनीतिक मुद्दा बन गया। मायावती जी एक राजनीतिक पार्टी को बिलोंग करती है और उनका बेस वोट है शेड्यूल कास्ट।
जी।
तो इस तरह से शेड्यूल कास्ट की जो समस्या है उसको मुखर रूप से आगे रखना उनका राजनीतिक धर्म भी बनता है, ये बोस, बेस वोट है।
और इन हालात में डॉक्टर एच के सिंह, जो मुझे समझ में आ रहा है, इन हालात में जब वो यूपी में इलेक्शन हार गई अभी जल्दी जल्दी,
लेकिन अभी मैं बता दूं वो क्रिस्टलाइज करना चाह रही है फिर से इसको, और वो इसका पूरा श्रेय पूरे भारत में लेना चाहेंगे कि हम इसमें प्रमोशन में आरक्षण लाए।
जी जी।
दूसरी बात, इसके साथ साथ आपने देव देखा होगा कि मायावती जी ने यह भी कहा कि जो सवर्ण गरीब हैं उनको भी हम आरक्षण देना चाहते हैं, नौकरियों में उनको भी आरक्षण दिया जाए ताकि गरीब तबके के लोग हैं, क्योंकि आज कोई भी नेता और खास करके ओबीसी लीडर की बात आप कीजिए, चाहे वो मुलायम सिंह हो, चाहे शरद जी हो, चाहे लालू प्रसाद हो, ये सवर्ण जो गरीब है उनके आरक्षण की बात नहीं करते।
जी। जी।
तो मायावती उनसे कहीं एक, एक स्टेप ऊपर आकर ये कह रही है कि ठीक है, जो दलित है उनको तो जरूरी है ही, प्रमोशन में भी दिया जाए, लेकिन जो सवर्ण गरीब है उनको भी समाज के मुख्य धारा में शामिल किया जाए।
नहीं नहीं, doctor doctor H K Singh, doctor H K Singh, हमारे दर्शकों को एक बात समझाइए, और ये सवाल मेरे ख्याल से तमाम आम दर्शकों के जहन में है, उनके दिमाग में है कि जो व्यक्ति ऑलरेडी चयनित है, पहले से ही चयनित है, सेवा में है, सरकारी सेवा में है, ऊंचे पदों पर है, चाहे वो दलित समुदाय के हो या किसी समुदाय के हो, वो किसी न किसी योग्यता के आधार पर वहां पहुंच गए हैं और अब उन्हें सुविधा मिल रही है, उनको लाभ मिल रहा है। यहां से प्रमोशन में उनको दोबारा सुविधा दिए जाने, दिए जाने की आवश्यकता ही क्या है, जरूरत क्या है?
देखिए, तार्किक दृष्टि से अगर बात करें तो आप देखें ये गलत है, क्योंकि एक बार अगर आरक्षण का लाभ मिल गया उस व्यक्ति को दोबारा आरक्षण का लाभ नहीं मिलना चाहिए।
जी। जी। जी।
और आप ऑलरेडी आरक्षण के लाभ लेकर अब एक लेवल पर आ गए हैं। आरक्षण का अगर आप औचित्य देखें तो संविधान में अगर बात कही गई तो वो कहा गया जो लोग पिछड़े हैं उनको वो समाज की मुख्य धारा में उनको लाया जाए, इसलिए उनको एक लेवल पर लाया जाए। लेकिन आरक्षण का लाभ कौन उठा रहा है? आप देखें आरक्षण के लाभ भारत में वे लोग उठा रहे हैं जो ऑलरेडी विकसित है, आप देखिए कई कम्युनिटी आपको मिल जाएँगे। मैं उदाहरण के तौर पर एक मीना कम्युनिटी की बात कहूँगा राजस्थान में, या नॉर्थ ईस्ट स्टेट के शेड्यूल ट्राइब के आरक्षण की बात कहूँगा।
जी जी।
मैक्सिमम लोगों का अगर आप सोशियो इकोनॉमिक प्रोफाइल देखिए तो आईएएस आईपीएस के बेटे वो आईएएस आईपीएस हो रहे हैं, लेकिन हमारे गाँव का जो मजदूर है, हमारे गाँव का किसान है, हमारे गाँव का गरीब जो शेड्यूल कास्ट है या उस एरिया के शेड्यूल ट्राइब अगल बगल के एरिया के हैं, उनको इसका लाभ नहीं मिल पा रहा है।
जी। जी। तो मतलब डॉक्टर एच के सिंह बहुत
यानी जो ऑलरेडी क्रीमी लेयर है उनको लाभ मिल जा रहा है ये शेड्यूल कास्ट और शेड्यूल ट्राइब के आरक्षण का। तो कहीं ना कहीं ये आधार गलत है।
आधार गलत है। ये बात अब देखिए, ये बात अभी हम लोग एसपी के प्रवक्ता जो हैं रामगोपाल यादव जी, उन्होंने कहा भी कि जनमत इसके खिलाफ है, इस बिल के खिलाफ है, जनमत इस बिल के खिलाफ है। और मुझे लगता है कि सच से बहुत ज्यादा दूर नहीं है समाजवादी पार्टी। क्या कहेंगे आप दीपक गौड़ जी इस मामले पर?
देखिए, जनमत इसके बिल्कुल खिलाफ है।
जी।
इसमें दो पहलू मेरी समझ में आते हैं। पहला कि जो प्रमोशन में रिजर्वेशन का जो बिल है उसमें कहीं भी किसी एस सी के अलावा दूसरे तबके को रिजर्वेशन नहीं मिलता है।
जी।
इसीलिए जो देश का जो 82 परसेंट जो जनमत है वो उसके हकों को छीनकर उसके हकों पे कुठाराघात है एक तरीके से कि जो प्र, जो प्रमोशन 10 साल नौकरी करने के बाद इसको मिलनी चाहिए थी वो प्रमोशन अब पांच साल नौकरी किए हुए आदमी को मिलेगी, यानी कि जो उसका जूनियर है वो उसका सीनियर बन जाएगा।
जी जी जी। जी। जी।
इससे उन लोगों की कार्यशैली, कार्य क्षमता जो है वो भी प्रभावित होगी। एक जूनियर के सामने एक सीनियर काम नहीं कर सकता।
जी।
सरकार को इस विषय को बड़े गंभीरता से लेना चाहिए।
बहुत तकनीकी विषय, बहुत बहुत महत्वपूर्ण विषय आपने उठाया है कि अगर जूनियर को प्रमोशन मिल जाए, वो सीनियर हो जाए, तो इससे असंतोष व्याप्त हो जाएगा पूरे पूरे डिपार्टमेंट में, पूरे पूरे महकमे में, और ये उस पूरे डिपार्टमेंट की मैकेनिज्म को ही दूषित कर देगा। लेकिन संजय शर्मा जी जो कि अध्यक्ष हैं आरक्षण विरोधी मोर्चा के, अभी तक हमने कोई प्रोटेस्ट देखा नहीं, कोई जन आंदोलन नहीं देखा। इतने दिन से इस बिल पर बात हो रही है, मीडिया में खबरें हैं और राजनीतिक बयानबाजी हो रही है, लेकिन अभी तक आपका मोर्चा या कोई और मोर्चा या कोई और जन आंदोलन हमने अभी देखा नहीं, ऐसा क्यों?
आंदोलन शुरू हो चुका है और 14 दिसंबर को सुबह 8 बजे से हम जंतर मंतर पर धरना प्रदर्शन करेंगे, संसद का घेराव भी करेंगे और जरूरत पड़ी तो सांसदों को भी घेरेंगे और मायावती जी को भी का भी घेराव किया जाएगा।
जी।
ये जो फैसला है बिल्कुल जनविरोधी है, किसी भी तरीके से जनहित में नहीं है, क्योंकि इससे ना तो किसी सवर्ण को तो खैर लाभ हो ही नहीं रहा, दलितों को भी लाभ नहीं हो रहा है।
जी।
और मैं कहना चाहूंगा आपके चैनल के माध्यम से उन अपने सभी दलित भाइयों से कि वो मायावती की मानसिकता को समझें। वो सिर्फ अपने रिश्तेदारों को और चाहने वालों को उच्च पदों पर लगातार पहुंचाकर इस देश के सर्वोच्च पदों पर पहुंचाना चाहती हैं। सिर्फ ये उनका एक लालच है। वास्तव में देश का 70% जो गरीब दलित है उसका मायावती ने कोई लाभ नहीं किया है, ये देश जान रहा है और वो लोग समझें इस चीज को।
जी, तो आप आप घेराव करने जा रहे हैं चौदह दिसंबर को?
जी हाँ, 14 दिसंबर को हम संसद का घेराव करेंगे। सुबह 8 बजे से हम जंतर मंतर पर एकत्र होना शुरू हो जाएंगे और फिर उस
किसी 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 बड़े राजनीतिक दल या किसी बड़े राजनीतिक व्यक्तित्व से आपकी बात हुई आपके विरोध को लेकर इस बारे में?
हमारी भारतीय जनता पार्टी में सुषमा स्वराज जी से बात हुई थी, बट उन्होंने बिल्कुल मना कर दिया हमसे। उन्होंने ये कह दिया कि भारतीय जनता पार्टी के एजेंडे में जातिगत आरक्षण नाम की कोई चीज ही नहीं है।
जी।
मतलब किसी तरीके से मतलब उन्होंने समर्थन या हमारे वो करने से मना कर दिया।
लेकिन वो तो समर्थन कर रही है, वो समर्थन करने से इनकार नहीं कर रही है, वो तो कह रही है कि बिल्कुल समर्थन होगा इसका, वो पीछे नहीं हट रही है, ऐसा क्यों?
वही मैं कह रहा हूं आपको, उन्होंने बिल्कुल हमारा साथ देने से बिल्कुल मना कर दिया उन्होंने।
जी जी।
हाँ, उन्होंने इतना जरूर आश्वासन दिया था कि कोशिश करेंगी कि प्रमोशन में आरक्षण का बिल पास ना हो।
जी चलिए, आप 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 घेराव करने जा रहे हैं, ये आपने स्पष्ट कर दिया। डॉक्टर एच के सिंह की बात कर लेते हैं, राजनीतिक विश्लेषक है इसलिए सारे इसमें जो पहलू है राजनीतिक वो समझ रहे हैं। आपको क्या लगता है सर, बिल पास हो जाएगा इस सेशन में?
मुझे तो नहीं लगता कि यह बिल अभी पास होगा। हालांकि सरकार कवायद करेगी बिल पास करने के लिए, लेकिन इसमें कुछ न कुछ
नहीं, आप एक, एक बात मुझे समझाइए सर, आपको लगता है सरकार भी गंभीर है इस बिल को लेकर, या ये सिर्फ और सिर्फ किसी तरह से?
आ, नहीं, मुझे मुझे नहीं लगता कि सरकार गंभीर है, क्योंकि सुप्रीम कोर्ट ने जिस प्रकार से आदेश दिए हैं तो अब संसद में सारे आदेश की अवहेलना करके और उसके बाद में बिल लाकर और उसको उसको पारित करवाना, तो कांग्रेस कहीं ना कहीं समझ रही है कि वह दिक्कत में आगे फंस सकती है।
जी। और अपर अपर वोट बैंक जो उसका, जी
और इस पर खास करके मुलायम सिंह देखें, मुलायम सिंह जी का भी विरोध है, लेकिन ये राजनीतिक विरोध है।
जी।
यहाँ पर राजनीति ये हो रही है कि मुलायम सिंह चाह रहे हैं कि इसमें ओबीसी को भी प्रमोशन में रिजर्वेशन दे दिया जाए और तब ये बिल पास हो जाए, और इसी तरह का इंडिकेशन करुणानिधि ने भी दिया था।
जी जी जी।
तो कहीं ना कहीं इस पर राजनीति चल रही है, एक व्यापक राजनीतिक चल राजनीति चल रही है।
जी जी।
अब यहाँ पर आप देखें कि संसद में पारित कराने के लिए तो इनको संख्या बल चाहिए।
जी।
संख्या बल आज के समय में इस इशू पर नहीं है, लेकिन अब मुलायम सिंह जी से कैसे निपटा जाता है, करुणानिधि जी से कैसे निपटा जाता है और लोगों से कैसे निपटे जाते हैं, लेकिन इसका मुखर विरोध न बीजेपी कर पाएगी न कम्युनिस्ट मुखर विरोध करेंगे, क्योंकि सबकी टकटकी आने वाले चुनाव के समय की है।
जी जी। ये देखने वाली बात होगी। जी। हाँ।
और इसमें कोई राजनीति के तहत राजनीति के तहत जो भी बातें होती हैं, अंदरूनी बातें होती है, वो सारा किया जाएगा।
लेकिन वो सब कुछ करेंगे जिससे कि बिल पास ना हो, करेंगे विरोध नहीं।
इसको फिजल आउट करने की कोशिश की जाएगी। जैसे विमेन रिजर्वेशन, मायावती जी तो एक महिला है, महिला के रिजर्वेशन की बात तो करती नहीं, और महिलाएं कितनी वंचित हैं देश में जान रहे हैं आप।
जी। जी जी। बहुत अहम विषय, बहुत अहम विषय आपने उठाया, बहुत अहम विषय उठाया। तो हमारे एक्सपर्ट जो पॉलिटिकल एक्सपर्ट हैं डॉक्टर एच के सिंह, उनका ये कहना है कि न सरकार गंभीर है न विपक्ष गंभीर है, लेकिन कोई खुलकर इस बिल का विरोध नहीं करेगा समाजवादी पार्टी के अलावा। समाजवादी पार्टी की रणनीति और राजनीति कुछ अलग है और मायावती के लिए ये ऑक्सीजन का विषय है, ऑक्सीजन लेने का विषय है राजनीतिक, कि वो इस बिल को किसी तरह पास करवाएं और अगर न करवा पाएं तो कम से कम अपने वोट बेस को, अपने वोटर्स को यह मैसेज जरूर देने में कामयाब हो कि हाँ, वो जेन्युइनली दिल से हर संभव कोशिश कर रही थी कि प्रमोशन में रिजर्वेशन का बिल जो है एस सी एस टी के लिए वो पास हो जाए। बहरहाल इस सेगमेंट में बहुत धन्यवाद आपका शर्मा जी यहाँ पर आने के लिए, संजय शर्मा जी अध्यक्ष आरक्षण विरोधी मोर्चा, यहाँ पर आकर उन्होंने घोषणा भी की है कि वो चौदह दिसंबर को घेराव करेंगे पार्लियामेंट का, वो सांसदों का भी घेराव करेंगे और उनसे पूछेंगे कि आखिर ये बिल क्यों। बहुत धन्यवाद आपका। एक छोटे से ब्रेक के लिए रुक रहे हैं। संसद में आज एक और विषय प्रमुखता से उछला जिसकी वजह से संसद की कार्रवाई बाधित हुई, रुक गई, और वो था वॉलमार्ट की रिश्वत का मामला 125 करोड़ रुपए की। हमारे साथ हमारे तमाम मेहमान बने हुए हैं, लौटते हैं फौरन इस ब्रेक के बाद।